नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit द्विवेदी। एक और वीडियो spectrum modern history में आपका स्वागत है। पिछली वीडियो में हम लोग फैमिन ऑफ 1943, राजगोपालाचारी फार्मूला जिसको राजाजी प्लान भी बोलते हैं, देसाई लियाकत पैक्ट, वेवल प्लान, इन सब चीज़ों के बारे में बात कर चुके हैं। यहाँ पे हम लोग शुरुआत करेंगे first phase of the Indian National Army और फिर second phase of the Indian National Army. तो Mohan Singh, RashBehari Bose जी और सुभाष चंद्र बोस जी का क्या रोल था हमारी Indian National Army में, जिसको यहाँ पे खंगालने की कोशिश करेंगे। सुभाष जी का जो यूनिक रोल था उसके ऊपर मैं पहले भी वीडियोस बना चुका हूँ। सुभाष चंद्र बोस जी की मैं बायोग्राफी बना चुका हूँ, Indian National Army के ऊपर भी मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ। आप इन सबको मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मार दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगी। बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं। सुभाष चंद्र बोस जी थोड़े से आप कह सकते हो ना कि नॉन वायलेंट किस्म के आदमी नहीं थे। कहीं ना कहीं सुभाष चंद्र बोस जी गांधी जी के आइडियाज में उतना भरोसा नहीं रखते थे। कहीं ना कहीं उनको लगता था कि militant tactics, violent tactics result दिखा सकती हैं। और कहीं ना कहीं ये जो यूरोपियंस थे, ये अंग्रेज थे, ये इंडियंस को मिसट्रीट करते थे, जिसके ऊपर सुभाष चंद्र बोस जी को बहुत जल्दी गुस्सा आता था। बहुत ही जबरदस्त किस्म के टैलेंटेड इंसान थे। इंडियन सिविल सर्विसेज का एग्जाम दिया, चौथी पोजीशन आई उनकी, फोर्थ पोजीशन उस समय पे। और सिविल सर्विसेज में सेलेक्ट होने के बाद 1921 में उन्होंने सिविल सर्विसेज छोड़ दी, जो कि देश के फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट कर रहा था। आप सोचिए दोस्तों, उनके पास ऑप्शन था कि वो मजे की जिंदगी जी सकते थे आराम से पढ़ के। उस समय पे कितने लोग सिविल सर्विसेज एग्जाम क्वालिफाई करते थे। आज की डेट में दुनिया आधी पागल है कि भैया आईएएस बन जाए, आईपीएस भी जाए। एक बंदा उस समय पे इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जाम निकाल के छोड़ के इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में घुस रहा है, यानी कि सारे आराम छोड़ के वो देश के लिए लड़ने के लिए कूद पड़ा। He was a true patriot. बस बात ये अलग है कि जो बाकी लीडर्स थे कांग्रेस के, उनके साथ आइडियोलॉजी मैच नहीं करती थी। गांधी जी, नेहरू जी, सब लोग ट्रू पैट्रियट्स थे, बट इनकी जो आइडियोलॉजी थी, आप कह सकते हो सुभाष चंद्र बोस जी की जो आइडियोलॉजी थी, काम करने का तरीका था, इसमें डिफरेंस था। इन लोगों के नेशनलिज्म में कोई डिफरेंस, मतलब कोई भी कमी नहीं थी। अब बात करी जाए तो पॉलिटिकल गुरु कौन थे सुभाष चंद्र बोस साहब के, तो चितरंजन दास जी थे। सुभाष चंद्र बोस साहब मेयर भी बने थे कलकत्ता के 1923 में। कई बार ब्रिटिशर्स ने उठा के इनको जेल में डाला। गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस के बीच की जो लड़ाई थी, हरिपुरा सेशन, त्रिपुरी सेशन, ये मैं आपको बता चुका हूं। गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस जी के आइडियाज का कंपैरिजन भी मैं आपके साथ कर चुका हूं। एक समय ऐसा आया जहां पे सुभाष चंद्र बोस जी को पता चल गया कि भैया अब गांधी जी के आइडियाज के साथ चल पाना पॉसिबल नहीं है, और कहीं ना कहीं वो वॉकआउट कर गए। उन्होंने अपना फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया। अब चलते हैं उसके आगे, मार्च 1940 की बात हो रही। अच्छा, वही बात है दोस्तों जो बताना मैं भूल गया, वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। देखिए वीडियो पे लाइक का बटन और शेयर जरूर कर दीजिए दोस्तों, इसकी मुझे बहुत सख्त जरूरत है। यूट्यूब के एल्गोरिदम में मुझे अगर आगे बढ़ना है तो आपको ये चीज़ें तो करनी पड़ेंगी। अभी आपको ऑलमोस्ट पूरी Modern History और पॉलिटी और बहुत सारी और चीज़ें मैं फ्री में बता चुका हूँ, तो इतना तो करके जाओ यार, इतना ही कर दो। ज्वाइन बटन नहीं दबा सकते हो कोई बात नहीं, जो लोग ज्वाइन बटन दबा सकते मदद कर सकते हैं वो बिल्कुल वैसे कर दें, जो नहीं कर सकते हैं कम से कम लाइक और शेयर तो करो भाई अपने दोस्तों के साथ, इतना ही करो, ये भी बहुत सारे लोग नहीं करते।
और टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन कर लो, वहां पे आपको मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन और पीडीएफ भी मिलती रहेगी। ठीक है, तो भाई बोस साहब को पता चल गया कि गांधी जी के हिसाब से नहीं चल पाएंगे। गांधी जी के हिसाब से नहीं चल पाएंगे तो फिर क्या किया बोस साहब ने, मार्च 1940 में बोस साहब ने एक एंटी कॉम्प्रोमाइज कॉन्फ्रेंस बुलाई रामगढ़ में। ये एंटी कॉम्प्रोमाइज कॉन्फ्रेंस में फॉरवर्ड ब्लॉक जिसको बोस साहब ने बनाया था और किसान सभा, ये दोनों प्रोएक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे थे। इनका काम क्या था इसको बनाने का? इनका काम ये था कि भाई एक वर्ल्ड वाइड स्ट्रगल चालू करेंगे। 6 अप्रैल 1940 को वर्ल्ड वाइड जो स्ट्रगल है ये चालू होगा। काम क्या होगा इसका? ये जो अंग्रेजों ने हम लोगों को सेकेंड वर्ल्ड वॉर में खींच लिया है और हमारा कोई लेना देना नहीं है सेकेंड वर्ल्ड वॉर से, तो हम अंग्रेजों के इस वॉर को सपोर्ट नहीं करेंगे। उस समय तक कहीं ना कहीं गांधी जी ये बोल रहे थे कि नहीं भाई, अंग्रेजों को, ब्रिटेन को जर्मनी के खिलाफ लड़ने में हमें मदद करनी चाहिए, क्योंकि जर्मनी फासिस्ट पावर है। सुभाष चंद्र बोस जी ने क्या बोला कि जर्मनी फासिस्ट पावर है तो ये अंग्रेज कौन से दूध के धुले हैं, ये भी तो इंपीरियलिज्म फॉलो कर रहे हैं, तो इनके साथ किसी भी तरीके का सपोर्ट नहीं देना, इनको हटाना है। और ये जो 6 अप्रैल से स्ट्रगल शुरू करने की बात हुई थी ना, इसका रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा था। थोड़ा वॉयलेंस होने लगा, डिस्टर्बेंस फैलने लगा, और जैसे डिस्टर्बेंस फैलने लगा वैसे ही सुभाष चंद्र बोस जी को अरेस्ट कर लिया गया। He was arrested in July. जुलाई 1940 में इनको अरेस्ट कर लिया गया, जेल में ठूस दिया गया। जब जेल में इनको ठूसा गया वहां पे इन्होंने सत्याग्रह किया। सत्याग्रह क्यों किया? क्योंकि होलवेल नाम का एक ब्रिटिशर था जिसका कलकत्ता में मॉन्यूमेंट बनाया जा रहा था। सत्याग्रह के चलते सुभाष चंद्र बोस जी की थोड़ी तबीयत खराब हो गई। जब सुभाष चंद्र बोस जी की तबीयत खराब हो गई तो उनको हाउस अरेस्ट पे रख दिया गया। अगर आपने नेहरू नाम की एक मूवी देखी, सॉरी सुभाष चंद्र बोस नाम की एक मूवी है, आप सुभाष चंद्र बोस मूवी सर्च मार दीजिए यूट्यूब में, आपको मूवी मिल जाएगी। वहां से उस मूवी में यही दिखाया गया था कि कैसे उनकी तबीयत खराब होने के बाद उनको जेल में डाला गया और कैसे अपने आप को साधना में दिखा के वो चुपचाप ब्रिटिशर्स की नजरों के नीचे से निकल गया। तो भैया दिसंबर 1940 में उनको जेल से निकाल के हाउस अरेस्ट में रखा गया, क्योंकि जेल में उनकी तबीयत खराब हो रही थी। जनवरी 1941 में यह खबर आई कि बोस साहब भाग गए। जनवरी 26, 1941 में बोस साहब पेशावर पहुंचे भगत राम तलवार की मदद से। जो किसान सभा पार्टी थी उसने उनकी मदद की थी, और भी कुछ लोकल पार्टीज थी वहां की, उन्होंने मदद की थी। तो पेशावर पहुंचे बोस साहब किस नाम से? जियाउद्दीन नाम से। अगर आप मूवी देखेंगे तो वहां पे भी सुभाष चंद्र बोस जी का नाम जियाउद्दीन ही दिखाया गया है। तो जियाउद्दीन नाम के अंदर सुभाष चंद्र बोस साहब पेशावर पहुंच गए भगत राम की मदद से। और बाद में उनका ऑब्जेक्टिव क्या था? ऑब्जेक्टिव ये था कि देश से बाहर निकलूंगा और बाहर की ताकतों की मदद से ब्रिटेन को हराएंगे। तो यहां पे बोस साहब का प्लान ये था कि रशिया के पास जाएंगे और रशिया से मदद मांगेंगे ताकि रशिया की आर्मी की मदद से ब्रिटेन से इंडिया को आजाद कराया जा सके।
सुभाष चंद्र बोस जी की आइडियोलॉजी काफी क्लियर थी। उनको ये पता था कि मुझे ब्रिटिशर्स को हराना था और ब्रिटिशर्स को हराने के लिए किसी के साथ भी हाथ मिलाना पड़े, शैतान के साथ भी हाथ मिलाना पड़े तो मिला लेंगे। और ये बात उस मूवी में भी दिखाई गई। कुछ कुछ मूवीज दोस्तों ऐसी होती हैं जो कि काफी अच्छी होती हैं, लेकिन उसमें जो बड़े बड़े सो कॉल्ड एक्टर्स हैं वो ताम झाम के साथ एक्टिंग और इमोशन और रोना गाना नहीं हो रहा होता है, इसलिए कभी कभी ऐसी मूवीज फेमस नहीं होती हैं। राजपाल यादव हैं सुभाष चंद्र बोस वाली मूवी में, ठीक है, तो इस मूवी को जरूर देखिए जाके, मैं आपको बोलूंगा। हो सकता है आपको इतनी फैशनेबल ना लगे, बट अच्छी है। अगर आप थोड़ा सा भी इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के साथ अपने आप को कनेक्ट करते हैं तो आपको मूवी देखनी चाहिए सुभाष चंद्र बोस वाली। सुभाष चंद्र बोस नाम के साथ सर्च मारिए, सॉरी सुभाष चंद्र बोस यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको वो मूवी मिल जाएगी। सुभाष चंद्र बोस मूवी करके आएगी। पूरा नाम है मूवी का सुभाष चंद्र बोस, नेताजी Subhash Chandra Bose the forgotten hero, ठीक है। चलिए, तो अब बोस साहब का प्लान था कि भैया देश से बाहर निकल जाएंगे और बाहर के देशों की मदद से इंडिया को आजाद कराने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले अप्रोच किया रशिया को, लेकिन हुआ ये दोस्तों कि जून 1941 में रशिया एलाइज की तरफ चला गया, यानी ब्रिटेन की तरफ चला गया। ओके, चूंकि जर्मनी ने रशिया पे अटैक कर दिया तो रशिया एलाइड पावर्स की तरफ चला गया। इससे थोड़े डिसअपॉइंट हो गए बोस, और फिर बोस को समझ में आया कि रशिया की तो मदद मिलने से रही अंग्रेजों के खिलाफ, तो वो जर्मनी की मदद लेने गए। चूंकि जर्मनी इस वॉर में अगेंस्ट लड़ रहा था इंग्लैंड के। दो पावर्स थी, एक जर्मनी एक इटली, डोमिनेंट पावर थी जर्मनी, तो कहीं ना कहीं जर्मनी का सपोर्ट जरूरी था, ऐसा लगा बोस साहब को। और इस सपोर्ट के लिए हिटलर से मिलना बहुत जरूरी था, और बोस साहब मिले हिटलर से। जब वो हिटलर से मिले तो किस नाम से मिले? ऑरलैंडो मोजेट्रा नाम से। यहाँ पे उन्होंने हिटलर से रिक्वेस्ट की, सोचिए इन पर्सन बोस साहब हमारे हिटलर साहब से मिले और यहाँ पे हिटलर से रिक्वेस्ट की सुभाष चंद्र बोस ने कि भैया फ्रीडम आर्मी बनाने दीजिए, मुक्ति सेना बनाने दीजिए। ये मुक्ति सेना में कौन लोग होंगे? वो प्रिजनर्स ऑफ वॉर होंगे अलाइड फोर्सेस को, जो कि इंडियंस है, जिनको जर्मनी और इटली ने कैप्चर कर रखा है। तो ऑब्वियसली बात है, दुनिया भर में एक तरफ जर्मनी, इटली और जापान थे, वो अलाइड पावर्स के अगेंस्ट लड़ रहे थे। तो जहां जहां पे ये लोग जीत रहे थे वहां वहां पे अलाइड पावर की जो फोर्सेस थी उनको बंदी बना ले रहे थे, और उसके अंदर के जो इंडियंस थे उससे मुक्ति सेना बनाने की बात की सुभाष चंद्र बोस साहब ने। जर्मनी में लोग सुभाष चंद्र बोस साहब को नेताजी बोलते हैं। जो फ्री इंडिया सेंटर है जर्मनी का, वहां से नारा दिया सुभाष चंद्र बोस जी ने, किसका? जय हिंद। ओके, तो ये सब चीजें हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो दोस्तों, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। 1942 जनवरी में बर्लिन रेडियो पे रेगुलर ब्रॉडकास्ट देना शुरू कर दिया सुभाष चंद्र बोस जी ने, नेताजी ने। वो इंडियंस को एड्रेस करने लगे और ये ब्रॉडकास्ट किसी तरीके से इंडिया तक भी पहुंचाया जाता था। 1943 में ये जर्मनी छोड़ के कहां गए? जापान गए। पहले तो ये जर्मनी की सबमरीन से गए, आधे रास्ते पे बोट के थ्रू ये जापान की सबमरीन में गए और जापान की सबमरीन से फिर फाइनली ये सिंगापुर पहुंचे।
जब ये सिंगापुर पहुंचे तब इनको Indian National Army की कमाल किसने संभाली? RashBehari Bose जी ने संभाली। ओके, और यहां पे आएगा second phase of Indian National Army, यानी जब तक Indian National Army की कमान संभालेंगे सुभाष चंद्र बोस तब तक आ जाएगा second phase of Indian National Army. अब जब second phase of Indian National Army पे डायरेक्टली पहुंचना सही नहीं है, इसलिए कहीं ना कहीं हमें यह देखना पड़ेगा कि Indian National Army की शुरुआत कैसे हुई, इसका पहला फेज क्या था। तो पहला फेज को डिजाइन करने में एक ऑफिसर है जिनका नाम है Mohan Singh, इनका एक मेजर रोल रहा है। Mohan Singh का ये आइडिया था, ये एक इंडियन आर्मी ऑफिसर थे, इनका ये आइडिया था कि जो इंडियन प्रिजनर्स ऑफ वॉर है ना, इनसे एक आर्मी बनाएंगे। मलया नाम की जो जगह है जहां पे प्रेजेंट डे मलेशिया है, वहां पे ब्रिटेन की आर्मी हार गई। ब्रिटेन की आर्मी हारने लगी तो वो बैक ट्रैक करने लगी और बहुत सारे इंडियन प्रिजनर्स ऑफ वॉर फंस गए। तो जब इंडियन प्रिजनर्स ऑफ वॉर फंस गए जापान के कब्जे में उस समय पे, तो Mohan Singh जी के पास एक ऑप्शन था कि वो रिट्रीटिंग यानी पीछे दौड़ रही भगौड़ी ब्रिटिश आर्मी के साथ मिलकर वापस भाग जाए। लेकिन Mohan Singh जी ने ये नहीं किया, वो प्रिजनर्स ऑफ वॉर के साथ रहे और बाद में Mohan Singh जी ने जापानी से मदद मांगी और बोली कि हमको एक प्रिजनर्स ऑफ वॉर की सेना बनाने दीजिए, हम इन अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना चाहते हैं जिन्होंने हमें सालों से गुलाम बना रखा है और जो हमें यहाँ पे भगोड़ों की तरह भाग के चले गए। आप सोचिए, अपने ही प्रिजनर्स ऑफ वॉर साथियों को छोड़ के ब्रिटिश आर्मी वापस बैक ट्रैक कर गई। बहुत सारे प्रिजनर्स ऑफ वॉर फंस गए जापानी से हाथों में। Mohan Singh भी भाग सकते थे पर भागे नहीं, वो वहीं रुके और जापानी से बोला हमें अंग्रेजों से बदला लेना है, हम आपकी मदद करेंगे, इन प्रिजनर्स ऑफ वॉर से हमें एक आर्मी बनाने दीजिए और अटैक करने दीजिए ब्रिटिशर्स के ऊपर। जापानीज को लगा कि अरे भैया ये तो मजा ही आ गया। जापानीज को लगा कि इनको बैठे बैठे खिलाने से अच्छा है इनकी आर्मी बना के खुद ही ब्रिटेन पर अटैक करवा दो। तो कुछ ना कुछ हद तक जापानीज को ये इलाका, ये जो आइडिया था वो अपील कर रहा था। ओके, तो ये Mohan Singh जी का आइडिया था। अब यहां पे आगे देखिए क्या हुआ। बहुत सारे प्रिजनर्स ऑफ वॉर जापानीज ने Mohan Singh जी को दिए। Mohan Singh जी ज्यादा से ज्यादा लोगों को Indian National Army में जोड़ना चाहते थे। देखा यह गया कि जब सिंगापुर फॉल हुआ, ओके, और कुछ ऐसा हुआ था सिंगापुर के फॉल में दोस्तों कि जापानीज आर्मी हार रही थी, कहीं ना कहीं इंडियन आर्मी जीत रही थी, उसके बाद भी ब्रिटेन का जो जनरल था उसने सरेंडर कर दिया जापान के सामने। ये चीज रिसेंटली द फॉरगॉटन आर्मी करके एक सीरियल आया, वहां पे भी दिखाई गई है। तो जब सिंगापुर गिर गया और इंडियन प्रिजनर्स ऑफ वॉर को छोड़ के जो ब्रिटेन वाले थे वो भाग गए, उस समय पे बहुत सारे प्रिजनर्स ऑफ वॉर को रिक्रूट करना शुरू किया Mohan Singh जी ने। और आप देखेंगे 1942 का एंड आते आते 40,000 लोग Indian National Army को ज्वाइन करने के लिए तैयार थे। ये जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे जो कि Indian National Army को ज्वाइन करने के लिए तैयार हो गए थे, इनके दिमाग में एक सपना था। क्या सपना था? कि वापस इंडिया जाएंगे और इंडिया को अंग्रेजों से जीत लेंगे। ये जो अंग्रेज हैं जिनके लिए हमने इतनी सेवा की, ये हमको छोड़ के भाग गए, इनको हराएंगे। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं इन लोगों के दिमाग में ये भी था कि हम इंडिया में अटैक तब मारेंगे जब इंडियन नेशनल कांग्रेस हमको इन्वाइट करेगी। और कहीं ना कहीं इनको मदद कौन कर रहा था? जापानीज आर्मी कर रही थी, बट इंडियन नेशनल कांग्रेस इनको इन्वाइट करने वाली नहीं थी।
क्योंकि इनको इन्वाइट करने का मतलब क्या था कि जापानीज भी साथ में आएंगे। अब यहां पे देखिए दोस्तों, Indian National Army को बनाने का एक और रीजन था, चाहे Mohan Singh जी हो, चाहे आगे RashBehari Bose जी हो, चाहे सुभाष चंद्र बोस जी हो, ये लोग भी दिमाग वाले लोग थे। इनको ये मालूम था कि अगर जापानीज बर्मा के रास्ते इंडिया में घुसते हैं तो जापान भी कॉलोनियल पावर है, ब्रिटेन भी कॉलोनियल पावर है, तो कहीं ना कहीं वहां पे जापानीज को चेक करना पड़ेगा, और जापानीज को चेक करने के लिए Indian National Army से बेहतर क्या हो सकता है। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो दिग्गज नेता था गांधी जी, नेहरू जी, इन लोगों को टेंशन थी कि जापानीज म्यांमार के थ्रू इंडिया में आ रहे थे। लेकिन ये जो Indian National Army के जो लीडर थे ना सुभाष चंद्र बोस जी, इनको भी ये टेंशन थी कि भैया एक बार अगर हम इंडिया में घुस के जीत जाते हैं तो ये जापानी अपनी औकात दिखाएंगे, तब इनको हैंडल करना ही पड़ेगा। लेकिन वो बात की सरदर्दी थी। सबसे पहले तो सुभाष चंद्र बोस जी के सामने यही बहुत बड़ा चैलेंज था कि इंडिया में घुस के इंडिया को आजाद कराना है। चलिए कोई बात नहीं, Indian National Army को एक तगड़ा बूस्ट मिला जब इंडिया में QIM यानी Quit India Movement शुरू हो गया। सितंबर 1942 में पहली डिवीजन बनी Indian National Army की, जिसमें 16,300 लोग थे। अब जापान का मूड क्या था कि भैया इंडिया को हम लोग इन्वेड करेंगे और ब्रिटेन को उखाड़ फेंकेंगे। लेकिन यहां पे थोड़े से डिफरेंसेस आ गए जापानीज के बीच में और इंडियन आर्मी के सोल्जर्स के बीच में। देखिए, जापानीज चाहते थे कि केवल 2000 की फोर्सेस दी जाए Mohan Singh को। Mohan Singh चाहते थे कि एक बड़ी आर्मी बने। अब सोचिए जापानीज क्या सोच रहे हैं। अब आप यहां पे माइंड गेम्स बहुत आराम से पकड़ सकते हो। Mohan Singh जी का क्या मानना है कि प्रिजनर्स ऑफ वॉर की हम लोग आर्मी बनाएंगे, अटैक करेंगे इंडिया के अंदर और इंडिया हमारा हो जाएगा। जापानीज क्या सोच रहे हैं? जापानीज तो अपना सोचेंगे ना, जापानीज को क्या मतलब है Indian National Army वाले क्या सोच रहे हैं। जापान को तो ये लग रहा है कि हम इंडिया में घुसेंगे और इंडिया को अपनी कॉलोनी बना लेंगे। तो जापान को पता था कि अगर Indian National Army बहुत ज्यादा बड़ी होगी तो वहां घुसने के बाद, जीतने के बाद इंडिया को अपना बनाना बहुत मुश्किल होगा। तो एक टोकन फोर्स रखो Indian National Army की, तो केवल 2000 सोल्जर्स रखो Indian National Army की। उससे क्या होगा कि इंडिया के लोगों को लगेगा कि इंडिया की आर्मी आ रही है, जबकि आर्मी हमारी है। जब हम जीत जाएंगे इंडिया में तो इन 2000 को तो हम ऐसे ही एलिमिनेट कर देंगे। तो इस तरीके के उस समय पे भी माइंड गेम्स चल रहे थे। लेकिन हुआ ये दोस्तों कि जापानीज आर्मी और Mohan Singh जी के बीच के रिश्ते इतने ज्यादा खराब हो गए कि Mohan Singh को जापानीज ने अरेस्ट करके जेल में डाल दिया। सेकेंड फेज शुरू होगा Indian National Army का कब? जब सुभाष चंद्र बोस जी की एंट्री होगी। सुभाष चंद्र बोस जी सिंगापुर पहुंचेंगे। उससे पहले जून 1943 में सुभाष चंद्र बोस जी जापान जाएंगे टोक्यो में, और टोक्यो में जापानीज प्राइम मिनिस्टर टोजो से मिलेंगे। उस समय पर उन्होंने अपना नाम क्या रखा? आबिद हुसैन। एक बहरूपिये बन के घूम रहे थे सुभाष चंद्र बोस जी, क्योंकि दुनिया भर में जो ब्रिटेन के जासूस थे वो सुभाष चंद्र बोस जी को ढूंढ रहे थे।
लेकिन ढूंढ नहीं पाए, इतनी औकात ना पड़ी ब्रिटिशर्स की कि उनको ढूंढ लें। फिर आगे बात करते हैं, एक और इंपॉर्टेंट यहाँ पे रेवोल्यूशनरीज हैं जिनके रोल को हमको याद करना चाहिए, उनका नाम है RashBehari Bose. RashBehari Bose भी इंडिया के बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर थे। किसी तरीके से 1915 में इंडिया से निकल के भाग के वो जापान पहुंच गए और जापान में वो एक नेचुरलाइज सिटीजन बन गए जापान के, लेकिन उनके अंदर से इंडिया नहीं निकला। वो इंडिया के लिए इनफॉर्मल सपोर्ट बनाते रहे, इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट को एक आग देते रहे। वो जापान में रह के पैन एशियन सर्कल्स में इन्वॉल्व हुए, इंडिया की फ्रीडम की बात करते थे, इंडियन क्लब ऑफ टोक्यो बनाया, हमेशा वेस्टर्न इंपीरियलिज्म के अगेंस्ट स्टेटमेंट देते थे RashBehari Bose साहब। RashBehari Bose साहब को सुभाष चंद्र बोस जी की लीडरशिप के बारे में पता था, सुभाष चंद्र बोस जी के काम करने का तरीका पता था RashBehari Bose जी को, इसलिए कहीं ना कहीं सुभाष चंद्र बोस जी से काफी इंप्रेस थे RashBehari Bose. Mohan Singh के अंदर जब Indian National Army बनी तो RashBehari Bose काफी खुश हुए और टोक्यो से निकल के South East Asia, Malaysia, Bangkok और सिंगापुर यहां पे गए RashBehari Bose साहब। बैंकॉक में कॉन्फ्रेंस हुई थी और उस समय पे बैंकॉक जापान के कब्जे के अंदर था। इस कॉन्फ्रेंस के दौरान RashBehari Bose जी की लीडरशिप में थी कौन सी league? Indian Independence League. Indian Independence League को जापान टोक्यो में 1942 में बनाया था किसने? RashBehari Bose जी ने। और इंडियन इंडिपेंडेंस लीग के अंदर आ गई आपकी Indian National Army. तो कहीं ना कहीं Indian National Army का कमांड आ गया इंडियन इंडिपेंडेंस लीग के अंदर, और इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की कमांड किसके हाथ में थी? RashBehari Bose जी की। तो कहीं ना कहीं RashBehari Bose जी इसकी कमांड ले चुके थे, बट कहीं ना कहीं मिलिट्री लीडरशिप वाली स्किल्स दिखाना और कहीं ना कहीं इसको लंबे समय में लीड करना, इसके लिए किसी और की जरूरत थी, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है उसके बाद कहीं ना कहीं कुछ हेल्थ कंसर्न्स होने लगे थे RashBehari Bose जी को। अब यहां पे एंट्री होती सुभाष चंद्र बोस जी की। जब सुभाष चंद्र बोस जी पहुंचे सिंगापुर में, और सुभाष चंद्र बोस जी का प्लान पता था RashBehari Bose को कि भाई कैसे ना कैसे करके Indian National Army को ट्रेन करके इंग्लैंड पे अटैक करके इंडिया को आजादी दिलाएंगे। RashBehari Bose साहब ऑलरेडी बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं इन्फ्लुएंस थे सुभाष चंद्र बोस जी से। तो जैसे ही सुभाष चंद्र बोस जी सिंगापुर पहुंचे, खुशी खुशी RashBehari Bose जी ने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की और Indian National Army की कमान जुलाई 1943 में सुभाष चंद्र बोस जी को दे दी। तो जुलाई 1943 command of Indian Independence League and Indian National Army was transferred to Subhash Chandra Bose. आप समझिए यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस को पहले से बहुत सारी चीजें बनी बनाई मिली। आर्मी को जब भी लीड कराना होता है ना दोस्तों, आर्मी डिसिप्लिन क्यों है, आर्मी एफिशिएंट क्यों होती है? क्योंकि आर्मी के सोल्जर्स को ट्रेन किया जाता है, डिसिप्लिन रहने की ट्रेनिंग दी जाती है, अलग अलग फॉर्मेशंस में अपने आप को बांध के एक हायरार्की बना के सीनियर्स को ऑर्डर लेके आर्मी काम करती है।
अगर आप आर्मी को एक झुंड ऑफ सोल्जर्स देखोगे तो वो मॉब बन जाएगा, लेकिन जब वो सोल्जर्स डिसिप्लिन्ड होंगे, ट्रेंड होंगे, एफिशिएंटली काम करेंगे, तो वो एक वेल फंक्शनिंग आर्मी बनेगी। ये जो वेल फंक्शनिंग आर्मी बनाने वाला काम था ना, एफिशिएंट आर्मी बनाने वाला काम था, रेजिमेंट्स कंटेनमेंट्स में बांटना, हायरार्की सेट करना, ये काम RashBehari Bose साहब ने किया था। और सुभाष चंद्र बोस जी का इसको बहुत फायदा हुआ। RashBehari Bose साहब ने जो ऑर्गेनाइजेशन था, इंडियन आर्मी के जो बेस था, उसको बहुत स्ट्रांग कर रखा था और उस चीज को पकड़ा सुभाष चंद्र बोस साहब ने। सुभाष चंद्र बोस साहब Indian National Army के सुप्रीम कमांडर बन गए कब? 25 अगस्त को, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे फरवरी 1944 में लंग्स खराब हो गए थे आपके RashBehari Bose जी की, धीरे धीरे उनकी हेल्थ बहुत बिगड़ रही थी। फाइनली 1945 21 जनवरी को अट्ठावन साल की उम्र पे RashBehari Bose जी का निधन हो गया। लेकिन सुभाष चंद्र बोस जी अब तक कमान पकड़ चुके थे। 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस जी ने प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई फ्री इंडिया की। कहां पे? सिंगापुर में। इसके फाइनेंस पोर्टल किसके पास था? H C Chatterjee, M A Iyer के पास ब्रॉडकास्टिंग, लक्ष्मी स्वामीनाथन जी के पास वुमेन्स डिपार्टमेंट। और यहां पे एक नारा दिया सुभाष चंद्र बोस जी ने, give me blood and I will give you freedom. तो सोचिए दोस्तों, यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस जी को देखो, जो क्रिटिक्स है ना सुभाष चंद्र बोस साहब के, वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत टोटलिटेरियन और मिलिट्री लीडर की तरह देखते हैं सुभाष चंद्र बोस साहब को। सुभाष चंद्र बोस साहब यहाँ पे मिलिट्री टैक्टिक्स से इंडिया को आजाद कराने की बात कर रहे थे और कहीं ना कहीं उन्होंने अपना कैबिनेट ही बना दिया था और वो अपने आप को हेड मान रहे थे। यानी अगर Indian National Army इंडिया में घुस के ब्रिटिश को बाहर फेंकती है तो जो सरकार बनेगी ना, उस सरकार के हेड कौन होंगे? सुभाष चंद्र बोस होंगे। ये provisional government for free India तो यही दिखा रही थी। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पे नारा दिया सुभाष चंद्र बोस साहब ने, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, और ये नारा बहुत फेमस हुआ। और यहाँ पे बोस साहब ने वॉर डिक्लेयर कर दिया ब्रिटेन के अगेंस्ट और यूनाइटेड स्टेट्स के अगेंस्ट, जो कि एलाइड पावर्स थी और एक्सिस पावर के अगेंस्ट लड़ रही थी। यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस किसकी तरफ आ गए? एक्सिस पावर की तरफ आ गए। तो भैया यहाँ पे जो जिन लोगों को भी Indian National Army में रिक्रूट किया गया था, उनके ट्रेनिंग प्रोवाइड की गई, उनको फंड्स प्रोवाइड किए गए, रानी झांसी रेजिमेंट प्रोवाइड की गई। उस समय पर वुमेन्स की एक फुल फ्लेज्ड कॉम्बैट रेजिमेंट बनाना ये अपने आप में ही एक बड़ी बात थी। जैसे जैसे आईएनए स्ट्रांग होती गई, इंटरनेशनल प्रेजेंस इसकी बढ़ती गई, आईएनए के हेडक्वार्टर्स बनाए गए रंगून बर्मा में जनवरी 1944 में, जो वॉर रिक्रूट्स थे, रोज ट्रेनिंग दी जाती थी, जोश से भरे हुए थे और एक ही नारा था उनके जबान पे, चलो दिल्ली, दिल्ली चलो और दिल्ली पे चल के कब्जा करो। 6 नवंबर 1943 पे जापानीज आर्मी ने Indian National Army को गिफ्ट किया अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। तो सिक्स्थ ऑफ नवंबर 1943 जापान और Indian National Army के कब्जे में आ गया अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। यहाँ पे ये कमांड सुभाष चंद्र बोस जी को दे दी गई। सुभाष चंद्र बोस जी ने नाम रखा अंडमान निकोबार आइलैंड्स में दो द्वीपों का, शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप। रिसेंटली भी इन बीचेस के यही, इन आइलैंड्स के भी यही नाम रखे गए हैं। अगर आपने दो साल पहले की न्यूज़ दे रखे हैं, मेरे पिछले साल की, मतलब अगर आप लास्ट ईयर से मेरे करंट अफेयर्स को फॉलो कर रहे हैं।
ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे जापानीज का अपना रोल था। जापानीज को यह लगता था कि जैसे पहुंच जाएंगे इंडिया में तब इंडिया पे कब्जा लेंगे, Indian National Army को हम लोग एलिमिनेट कर देंगे। तो सबके अपने अपने प्लान बन रहे थे। अब यहाँ पे भी भले सुभाष चंद्र बोस जी की गांधी जी से बनी नहीं, बट कहीं ना कहीं सुभाष चंद्र बोस जी गांधी जी की बहुत इज्जत करते थे। 6 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस साहब ने गांधी जी को आजाद हिंद रेडियो पे एड्रेस करते हुए बोला फादर ऑफ द नेशन। पहले पर्सन थे सुभाष चंद्र बोस जी जिन्होंने गांधी जी को फादर ऑफ द नेशन बोला और गांधी जी से आशीर्वाद मांगे इंडिया के लास्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के लिए। चूंकि 1943 में अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स पे कब्जा कर चुकी थी Indian National Army और उसके बाद ऑब्वियस टारगेट क्या होगा, इंडियन लैंड मास होगा। तो भाई म्यांमार के रास्ते घुसेंगे, अभी म्यांमार के रास्ते घुसेंगे तो लास्ट फेज ऑफ स्ट्रगल आ गया था और कहीं ना कहीं गांधी जी से आशीर्वाद मांग रहे थे कौन, सुभाष चंद्र बोस साहब। एक Indian National Army की बटालियन बनाई गई जिसके कमांडर थे शाहनवाज साहब। इनका काम क्या था कि जापानीज आर्मी के साथ Indian National Army के सोल्जर्स जाएंगे, Indian National Army के सोल्जर्स को शाहनवाज लीड कर रहे थे और इंडो बर्मा फ्रंट पे जाके ये लड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे जब जापानीज के साथ combinedly Indian National Army operate कर रही थी तो जो जापानीज थे ना वो इंडियंस को प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट नहीं दे रहे थे। तो बेकार के काम करवाने, मैनुअल काम करवाना, ठीक है, तो इस तरीके के काम होते हैं कि खाना बनवाना, कपड़े धुलवाना, इस तरीके के काम जापानी सोल्जर्स इंडियन सोल्जर्स को देने लगे, जिसके चलते इंडियन सोल्जर्स को गुस्सा आने लगा, थोड़े बहुत इनर डिस्प्यूट्स भी हुए। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कैंपेन था जिसका नाम था इम्फाल कैंपेन। कहीं ना कहीं बर्मा बॉर्डर को क्रॉस कर गई Indian National Army की जो यूनिट्स थी। आजाद हिंद फौज ने बर्मा बॉर्डर को क्रॉस किया। 18 मार्च 1944 में ये इंडियन सॉइल पे पहुंच गए और कोहिमा इम्फाल तक पहुंच गए। ओके, और मणिपुर में मोइरंग नाम की जगह पे Indian National Army का फ्लैग ठहराया और यहां पे अप्रैल 14 को कर्नल मलिक ने बोला कि ये मोइरंग मणिपुर नाम की जो जगह है ये हमारे कंट्रोल के अंदर आ चुकी है और बहुत तेजी से नारे लगाए गए, नेताजी जिंदाबाद, जय हिंद, मतलब कि ये एक बड़ी विक्ट्री थी। लेकिन इसके बाद रिप्रेशन भी आना था, कहीं ना कहीं अलाइड फोर्सेस भी प्रेसिडेंट थी इंडियन पेनिनसुला में, उन्होंने पलट के अटैक किया। जब पलट के भाई अटैक किया तो कहीं ना कहीं जो एक्सिस पावर थी जापान, और जापान के साथ जो Indian National Army थी वो थोड़ा रिट्रीट करने लगी। तो आप देखोगे बहुत जगहों से Japanese brigades, Indian National Army की ब्रिगेड्स 18 जुलाई 1944 तक रिट्रीट करने लगी। ओके, उसके बाद जापान पीछे हट रहा था। अब कहीं ना कहीं मणिपुर पहुंचने के बाद जापान थोड़ा थोड़ा हारने लगा, Indian National Army थोड़ा थोड़ा हारने लगी। फाइनली आप देखेंगे 15 अगस्त 1945 को तो जापान हार ही जाएगा सेकंड वर्ल्ड वॉर में। जब जापान सेकंड वर्ल्ड वॉर में हार जाएगा तो जापानीज फोर्सेस तो सरेंडर कर देंगी। जब जापानीज फोर्सेस सरेंडर कर देगी तो Indian National Army क्या टिक पाएगी? ऑब्वियसली बात मुश्किल होगा। तो Indian National Army भी यहाँ पर रिट्रीट करने लगेगी।
18 अगस्त 1945 को एक उड़ान भरी सुभाष चंद्र बोस जी ने। ये उड़ान भरी गई थी 17 अगस्त 1945 को दिन में लगभग दो बजे साइगॉन नाम के शहर के। साइगॉन नाम के शहर को आज फेमसली बोला जाता है हो Chi Minh city. Southern Vietnam की एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत टूरिस्टिक सिटी है। तो कभी वियतनाम जाएंगे आप तो या तो आप हनोई जाओगे या आप हो ची मिन जाओगे। तो यहाँ से एक उड़ान भरी सुभाष चंद्र बोस जी ने और अनफॉर्चुनेटली उनका प्लेन क्रैश हो गया और वो उनकी इसमें मृत्यु हो गई। अब ज़्यादातर केसेस में तो यही रीज़न बताया जाता है, कहीं ना कहीं कुछ कंट्रोवर्सीज भी हैं इनकी मृत्यु को लेके। ओके, उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जी की अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे मृत्यु हो गई और Indian National Army के जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे उनको पकड़ के इंडिया में वापस लाया गया उनका कोर्ट मार्शल करने के लिए। लेकिन क्या इंडियन लोग कोर्ट मार्शल देने होने देंगे? उस समय तक इंडिया में गुस्से की लहर थी अंग्रेजों के अगेंस्ट, और एक तरफ पे इंडियंस को दिख रहा था कि भाई ये लोग हमारे लिए लड़ रहे हैं, तो क्या लगता है भैया इन लोगों के सपोर्ट में, प्रिजनर्स ऑफ वॉर के सपोर्ट में पूरे देश में आंदोलन होने लगा, लोग सड़कों पर उतर आए। अंग्रेज सरकार को समझ में आ गया कि इनको नहीं कर पाएंगे हम लोग, सजा ना दे पाएंगे, ये पागल हो गए इंडिया की जनता। तो ये था एनालिसिस दोस्तों। Chapter 23 यहाँ पे खत्म हो गई है। Chapter 24 post war national scenario ये देखेंगे हम लोग। So thank you for watching friends, I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा।